औषधीय गुणों से भरपूर बिजोरा नींबू जो पित्त संबंधी और किडनी पथरी में बहुत फ़ायदेमंद है। बिजोरा नींबू का शरबत बनाने के बाद उसके जो ये छिलके थे आज हम उसी से achar बनाएंगे, क्योंकि मेरे पास जो बिजोरा नींबू था एकदम फ्रेश था और जूस निकालने के बाद भी उसमें काफ़ी रस बाकी था। तो करना क्या है, बिजोरा नींबू के जो ये छिलके हैं उनमें से बीज को अलग कर लेंगे और कैंची या चाकू से उसे पतला पतला काट लेंगे। यहाँ मैंने दो बड़े बिजोरा नींबू के छिलकों को लिया है। जिस क्वांटिटी में बिजोरा छिलकों को लेंगे उसी क्वांटिटी में हम बाकी के सारे मसाले ऐड करेंगे। लौंग काली मिर्ची को दरदरा कूटकर उसे छिलकों में मिक्स कर लेंगे। सेंधा नमक, काला नमक, अजवाइन, हींग और 4 से 5 नींबू का रस डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 8 से 10 दिन के लिए उसे धूप में रख लेंगे और दिन में सिर्फ एक बार उसे अच्छे से हिला लेंगे। 10 दिन बाद आप देखेंगे बिजोरा नींबू का छिलका एकदम अच्छे से गल चुका है। इस तरह इस achar को बनाकर उल्टी, जी मचलाना, भूख न लगना, खांसी, पथरी आदि में लिया जा सकता है।